Hi everyone, hope you doing well. आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। ऑब्वियसली ये बात मैं हमेशा बोलता हूँ, बट ये वाला सच में इंटरेस्टिंग है। आज का सवाल ये है कि क्या आपको एसआईपी करना चाहिए या लमसम अमाउंट जब मार्केट डाउन हो तब डाल देना चाहिए, which is also called as buying the dip. यही टॉपिक का सवाल और जवाब आज का वीडियो में हम कवर करेंगे। Today's video is also part of our YouTuber free strategy series where we test strategies provided by your favorite YouTubers and backtest the strategies and calculate the real win rate. So in this video, we will see another strategy. Credit for the strategy goes to Prateek Singh from LearnApp, who has a YouTube channel with over 150k subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। By the time of recording हमारे चैनल पे भी हम बहुत जल्दी 17.5k की तरफ बढ़ रहे हैं। सो, अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है तो भाई जल्दी कर दो यार, किसका वेट कर रहे हो। I would like to give a shout out to Chart Prime who are also today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल्स को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह अपने एनालिसिस में यूज़ करेंगे। इनकी एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग कम्युनिटी भी है Discord पे, जहां ये लोग ट्रेड आइडियाज़ पोस्ट करते रहते हैं और नए सेटअप्स भी पोस्ट करते हैं। इनके इंडिकेटर्स में आपको काम के और ज़्यादा एक्यूरेट सिग्नल्स मिलते हैं बाकी के ट्रेडिंग सर्विसेज के कंपैरिजन में। रेट भी बाकी सर्विस प्रोवाइडर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट हाफ ही है, जिसमें ये आपको सिक्स इंडिकेटर्स प्रोवाइड करते हैं with twenty different unique confluence point जो आप अपने एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता हूँ कि ये आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out their product yourself. और जितने एक्सपेरिमेंटेशन है, बैक टेस्टिंग करना है कर लो, अगर आपको सही लगता है तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करना, कौन फोर्स कर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, अगर आपने वहाँ से अकाउंट ओपन किया तो आपको 40% ऑफ मिल जाएगा, जिससे आपको इफेक्टिवली ये प्रोडक्ट और सस्ते में मिल रहा है। So if you find it interesting then make sure to check them out. So in today's video we will see a famous strategy which they are calling buy the dip strategy. Screen पे आपको वीडियो दिख रहा होगा। इनका ये कहना है कि अगर आप एसआईपी करते हो ना तो उससे बेटर काम क्या कर सकते हो आप, ये strategy यूज़ करो। जब प्राइस अच्छा खासा करेक्शन दे रहा होगा ना तब आप खरीदो। बेसिकली जब प्राइस डिप कर रहा होगा तब आप एक लमसम अमाउंट उस पर इन्वेस्ट कर दो, तो क्या होगा, एसआईपी के कंपैरिजन में आपको बहुत बेटर रिटर्न मिल जाएगा। Well that's a pretty big claim. कैसा रहता है ये बोलना तो बहुत आसान है कि जब प्राइस इधर आया तब आप बाय कर लो, फिर जब वापस प्राइस इधर आया तब आप बाय कर लो, फिर जब लास्ट में प्राइस इधर आया तब बाय कर लो, फिर लास्ट में जब प्राइस यहाँ आया तब बाय कर लो। बट इन एक्चुअल मार्केट आपको ये कभी नहीं पता चलेगा कि प्राइस यहाँ से बाउंस करेगा करके।
कोई भी कितना भी तोप हो, वो आपको कभी कोई गारंटी नहीं दे सकता कि प्राइस यहाँ से बाउंस करेगा करके। इसलिए लोग स्ट्रैटेजी बनाते हैं जो हो सकता है कि आपको यहाँ एंट्री दिलाए या फिर यहाँ एंट्री दिलाए, जो itself is a very good thing. और ये क्लेम कर रहे हैं इनकी स्ट्रैटेजी वैसे काम करती है यूजिंग RSI indicator. चलो देखते हैं। हम इस स्ट्रैटेजी को निफ्टी में डायरेक्टली टेस्ट करेंगे। ऑब्वियसली निफ्टी 20 का ऑप्शन है, बट जब आप निफ्टी और निफ्टी 20 का चार्ट कंपेयर करोगे ना, तो आपको निफ्टी 20 के चार्ट में थोड़ा वॉलिटिलिटी दिखेगा ज़्यादा, तो ऐसा नॉइस फॉर्म हो जाता है। इससे क्या होता है, RSI का वैल्यू जो निफ्टी 20 में है और जो निफ्टी में है उसमें स्लाइट चेंजेस आ सकता है। तो हो सकता है कि आपको निफ्टी 20 में वहाँ एंट्री ना मिले जहाँ पर आपको निफ्टी में एंट्री मिला है। No doubt overall CAGR return same है, but I personally don't prefer it. और वैसे भी बहुत लोग क्या करते हैं कि वो डायरेक्टली किसी म्यूचुअल फंड्स में ही इंडेक्स में इन्वेस्ट कर लेते हैं। कोई हार्डली कोई रहता है जो निफ्टी 20 में इन्वेस्ट करते हैं। और दूसरा रीज़न ये भी है कि आप बैंक निफ्टी में भी अगर आपको इन्वेस्ट करना है ना, तो आप तो उसके लिए कोई ऐसा ETF डायरेक्टली तो नहीं है। उसके लिए भी लोग क्या करते हैं, म्यूचुअल फंड्स के थ्रू ही बैंक निफ्टी पे इन्वेस्ट करते हैं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स को जो बैंक निफ्टी को ट्रैक करता है। और लास्ट रीज़न, उन्होंने भी अपने वीडियोस में निफ्टी पे ही टेस्ट किया था, सो हम भी वही करेंगे। ये स्ट्रैटेजी सिर्फ बाइंग की स्ट्रैटेजी है, सो हम भी इसको सिर्फ बाइंग के लिए टेस्ट करेंगे। तो चलिए इंट्रो के बाद हम इस स्ट्रैटेजी को देखते हैं, जहां हम buy the dip strategy provided by Prateek Singh from Learnapp को जितने टाइम्स मिलता है उतने टाइम्स टेस्ट करेंगे इन निफ्टी और maybe in bank Nifty also, और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. चलिए सबसे पहले ट्रेडिंग व्यू ओपन करेंगे। अब सिंपली अपने को निफ्टी प्लॉट करना है, तो यहाँ पर ऊपर क्लिक करो, अभी फिर यहाँ पर ऊपर निफ्टी सर्च करो और ऐड कर दो। अब टाइम फ्रेम में जाएंगे और टाइम फ्रेम को 1 मंथ्स कर देंगे। अभी ये हमने क्यों किया, क्योंकि हम इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, इसलिए टाइम फ्रेम 1 मंथ का होगा। अब वापस ऊपर इंडिकेटर पे जाओ और RSI सर्च करो, तो ये एक बिल्ट इन वाला आएगा, इसको आप चार्ट में ऐड कर दो। अब RSI के सेटिंग्स में जाएंगे, फिर लेंथ को 2 कर देंगे। इसके बाद ऊपर स्टाइल्स में जाके ये लोअर बैंड का जो रेंज है उसको 10 कर देंगे और ये मूविंग एवरेज को अनटिक कर देंगे और ओके कर देंगे। सो, हो गया सेटअप रेडी। चलिए आपको रूल समझाता हूँ। ऑब्वियसली ये इन्वेस्टिंग स्ट्रेटजी है, तो इसके रूल्स बाकी वीडियोस जैसे नहीं होगा। अब नॉर्मली हम क्या करते हैं, महीने का फर्स्ट डे जो होता है ना, हम वहाँ पर अपना SIP कट करवाते हैं, राइट। तो आप ऐसे मान सकते हो कि ये मंथली कैंडल जो है उसका जो ओपन प्राइस है वही आपके SIP के लिए एंट्री प्राइस हो गया।
अब ये strategy क्या कहता है कि let's say आपने प्लान किया कि मार्च में कि आप इन्वेस्टिंग स्टार्ट करोगे, राइट? सो आप एवरी मंथ 500 रुपीज़ डालोगे, तो instead of investing 500 rupees every month आप वेट करोगे और वो पैसा जमा करोगे, और जब तक कोई मंथ का एंड नहीं आता जहां पर आर एस आई टू का क्लोजिंग 10 के नीचे हो गया है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो ये जैन का महीना था, वहाँ पर आर एस आई का वैल्यू 10 के नीचे चला गया। तो आप क्या करोगे, इसके नेक्स्ट मंथ का जो स्टार्टिंग डे पे होगा ना, जो फर्स्ट डे होगा, वहां पर आप ये सारा का सारा लमसम मनी इन्वेस्ट कर दोगे। सो टेक्निकली जब ये एग्जांपल देखोगे तो एवरी मंथ का 500 rupees, so that is रफली यहाँ पर 11 महीने हैं, सो 11 इंटू 500 हुआ 5500। सो ये 5500 आप एक साथ फेब में इन्वेस्ट करोगे। अब आप देख सकते हो फेब मंथ का भी जो क्लोजिंग है ना, उसमें भी आर एस आई 10 के नीचे है। सो आप क्या करोगे, जैसे ही मार्च महीने का भी ओपन हुआ तो आप वहां पर 500 रुपीज इन्वेस्ट कर दोगे, क्योंकि फेब मंथ तो हो गया, तो एक महीना हो गया ना उसके बाद, तो ये एक महीने का 500 रुपीज आप वापस इन्वेस्ट करोगे। अब नेक्स्ट देखो, वापस सीधा फेब 2020 में आपको आर एस आई वापस 10 के नीचे चला गया। सो यहाँ पर रफली 47 मंथ्स है, सो 47 इंटू 500 हुआ 23,500। ये पूरा का पूरा लमसम अमाउंट हम ये नेक्स्ट महीना मार्च के स्टार्टिंग में इन्वेस्ट कर देंगे और फिर सो ऑन कंटिन्यू करेंगे। चलिए, I hope strategy clear है। आप उनका वीडियो ज़रूर देखिए अगर आपको strategy के बारे में जानना हो तो। तो इस strategy को हम जितना बार हमें मिलता है एग्जाम्पल, हम उतने बार टेस्ट करेंगे और इसका असली win rate चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट्स देखते हैं। सो द टेस्ट आर ओवर। जैसे आप देख सकते हो टोटल हमें सिर्फ 18 ही ट्रेड मिले हैं और उसमें से टोटल गेन वाज 2320% इन 26.60 ईयर्स, जिसको आप सी ए जी आर के टर्म में रफली 12.73% बोल सकते हो। अब ये टेस्ट में हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि हमने स्टार्ट दिसंबर 1995 से किया है, जहां पर पहली बार आर एस आई 10 के नीचे चला गया, तो हमने वो महीने में सिर्फ 500 रुपीज़ इन्वेस्ट किया और इसके आगे के जो भी एंट्रीज है वहां पर हम जो टोटल लमसम अमाउंट है वो सब इन्वेस्ट करेंगे। और लास्ट ट्रेड हमें जुलाई 22 में मिला है, जहां पर वापस आर एस आई 10 के नीचे चला गया था। ओके, तो उसके भी ओपनिंग प्राइस में अपन एंट्री लिया है। और ये टेस्ट के जो रिजल्ट्स है ना, हम जुलाई महीने का ही जो क्लोजिंग प्राइस है, मतलब जुलाई महीना जब क्लोज हुआ ना, तो जो निफ्टी का प्राइस है उससे हम, अ, डेटा कंपेयर करेंगे। इससे क्या होगा, जब हम इसको एस आई पी से भी कंपेयर करेंगे और दोनों में डेटा सेम रखेंगे ना, तो हमें रिजल्ट कंपेयर करना ज़्यादा एक्यूरेट पड़ेगा। चलिए, ये इतना इंप्रेसिव रिजल्ट है, चलिए एस आई पी का भी रिजल्ट देखते हैं इन 3 2 1।
और ये क्या, इसमें हमें टोटल 200 ट्रेड्स मिला है इन विच 2355% गेन हुआ है इन 26.60 ईयर्स, क्योंकि हमने ये सेम रखा था ताकि अपने को टेस्ट, टेस्ट कंपेयर करने के लिए मिले। यहाँ पर आप देखोगे ना सी ए जी आर हुआ 12.79%, ये तो ऑलमोस्ट सेम ही निकला। इतना डिफरेंस को मैं डिफरेंस नहीं मान सकता हूँ, ये तो मार्जिन ऑफ एरर में आप गिन ही सकते हो। सो आप देख सकते हो ये buy the dip strategy use करके आपको ऑलमोस्ट सेम एस आई पी का ही रिटर्न मिल रहा है। तो ये strategy यूज़ करने का क्या सेंस बनता है, क्योंकि आपको एवरी मंथ निफ्टी को ट्रैक करना है कि उसका कहीं वैल्यू आर एस आई 10 के नीचे तो नहीं आ गया। और एस आई पी में तो ये टेंशन आपको रहता ही नहीं है, हर महीने के पहले तारीख को आपको कटता है या फिर जो भी महीने का आपको कटता है। अब चाहिए तो हम बैंक निफ्टी का भी रिजल्ट देखते हैं, मेरे को सेंस नहीं बन रहा है बट स्टिल आपको लास्ट 16 ईयर्स में बैंक निफ्टी का अगर ये strategy यूज़ करते learnapp वाला तो आपको सी ए जी आर 26.57% का मिलता। बट अगर आपने एस आई पी किया होता तो आपको रिटर्न 26.16% मिलता, विच इज़ ऑल्सो रफली सेम। सो ये strategy पर्सनली मुझे यूज़ करने का कोई सेंस नहीं बनता है। एक तो डेटा भी इनफ नहीं है और जितना भी है उसका रिजल्ट सेम ही है। सो आई वुड एडवाइस कि कोई भी वीडियो देख के अपना एस आई पी कभी बंद मत करो। There is a famous saying कि time in the market is always better than timing in the market. ये बात को हमेशा याद रखना, आपका पैसा जितना टाइम मार्केट में रहेगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप वो टाइमिंग देखते रहोगे कि हाँ यहाँ पर प्राइस कम है तो आप यहाँ इन्वेस्ट करेंगे ऐसा। एज ऑलवेज जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की भी बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि ये strategy कैसे काम करता है। So guys, if you like the video please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपके स्क्रीन पे होगा, और अगर आपके पास ज़ीरोधा का अकाउंट नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये Backtesting sheet चाहिए तो मैंने ऑलरेडी चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी strategy आप चाहते कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटजीज के वीडियोस भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.